मौसम से जुड़ी सठीक जानकारी और खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर हर खबर पर रखे नज़र आज ही डाउनलोड करें स्काइमेट मोबाइल आप पूछे मौसम का हाल अपनी पसंदीदा भाशा में और रहे बा अपना पूर्बानमान जारी किया है कि अप्रेल मैं और जून में हीट वेव कैसी रहेगी कैसा अपन रहेगा तो उसके ऊपर एक नज़र डाल लेते हैं उसके बार में दिसक्स करते हैं फिर हम चलेंगे कि आगा आगे कैसा रहेगा मौसम तो यह जो मैप उन्होंने जारी क अप्रेल से लेकर कि जून तक इस तरह का वेदर रहे सकता है यानि कि हीट वेव जो रहेगी आपकी पच्छमी राइस्तान में गुजरात अपूर्विय मत्यप्रदेश चत्तिस गड़ उरिसा के साथ साथ महराष्टा के कई इलाकों में और आप जो इंडियर करनाटा का है प्र नाड़ू एक गे और कि आप्रिया social में अपूरिसा बनाटा के साथ और प्रदेश है और अप्रेश रहेहते हर गड़ लाक्री का अपरीया का महीना अगर देखें ऑर बॉस्ट शेdoes करके महराष्टा इन उस परापी गुजरात राजस्तान में जो नॉर्माल आपटेस तो यह जो एक तरह से अगर हम देखें तो जो अपरेल, मई और जून यह तीपार्चर के बिना भी हीट वेव डिकलेर कर दी जाती है तो यह जो एक तरह से अगर हम देखें तो जो अपरेल, मई और जून यह तीन महीने होते हैं वो काफी ज़्यादा गर्मी वाले होते हैं और इसमें अगर हम देखें तो क्या होता है कि जो प्रिमांसून एक्टिविटी होती है वो पंजाब, हर्याना, दिल्ली, उत्तरी, राजस्तान और उत्तर प्रदेश के कुछ इलाकों में यानि धूल भरी, आधी, गरच, चमक के साथ बोचहार यह आना सुरू हो जाती है आपने मार्च के महीने में देखा होगा कि यह मद्यपरदेश में, चत्तेजगाण और पूरवी भारत के साथ साथ उत्तर पश्वी भारत में दिखाई दी थी उससे क्या हुआ था कि टेंप्रेचर कंट्रॉल में रहे और सबसे बड़ी बात है कि क्लाइमिट चेंज का असर भी पूरी तरह से दिखाई देने लगा है हम देखते हैं कि जो वेस्टन डिस्टर्बंस पहले आते थे वो तोड़ा सा डेले हुए इस वार हमने देखा फरवरी और मार्च में काफी ज्यादा वेस्टन डिस्टर्बंस आये मार्च के महीने तक जो पहाड़ों पर स्नोफाल होता रहा इसलिए जो मार्च में भीषण गर्मी होती थी दिल्ली पंजाब हर्याणा में और पश्चमी उत्तर प्रदेश में वो दिखाई नहीं थी अब जाकर के तापन बड़े है उसको क्योंकि भीच भीच में वेदर अ हो सकती है कि बाद वेष्टन डिश्रवाएंगे पंजा वारे अना दिल्ली के असपास हलके फुलके बहुचाने पड़ सकती है तो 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 नीचे गिरेंगे और ऐसे ही महाराष्ट्रा यानि मद्य महाराष्ट्रा विधर्ब मराठवाड़ा पूर्वियों तर्पदेश इन इलाकों में भी बारिशी गत्विदियां और करनाटके के कुछ इलाकों में बारिशी गत्विदियां छे, साथ, आठ अपरेल को दिखाई दे रही है तो उस समय फिर से यहां पर टेमपरेश्य गिरेंगे हीट वेव का जो चांसे जब कम हो जाएगा इसलिए जो अपरे पूर्वी भारत के इन सब में हीट वेव तो आएंगी लेकिन इंटेंसिटी इसकी कम रहेगी लेकिन मद्य भारत और दक्षिड भारत में जादा आ रहेगी तो इसका मतलब यह हुआ कि बाकी इलाकों में जहां पर हीट वेव कम होगी वहां पर बीच बीच वीच यो प्री अप्रेल और मई में और आपको यह पता है कि मानसून जो है वो एक जून को दस्तक देता है केरल के उपर या निके यह नॉर्मल डेट है आगे पीछे हो जाता थोड़ा लिकिन क्या होता है कि जून का जो पहला सब्ता है उसमें करनाटा केरल और यह नौर्ट इस्ट इंड जारत में जून के पहले सब्ता से ही तापमान गिरने लग जाते हैं लेकिन जो मानसून है आपका जो इधर आता है नॉर्ट वेस्ट इंडिया में जो आता है वो जून के आखिर माता है इसलिए जो पहला पकषवारा है जून का वह भी काफी ज्यादा गरम होता है तो जो काफी हद तक सटिंग लग रहा है क्योंकि इस वार जो है जादा रहेंगे ल्नीनों चल रहा है हालांकि अलनीनों दीरे दीरे कम हो जाएगा और मानसून आते लानीन आ जाएगा इसलिए मानसून प्रड़ा सा अच्छा नज़र आ रहा है नौ अपरेल को इस काइमेट पू होंचेगा उसके पीछे एक और वेस्टन डिस्टर्मेंस जो 5 अपरेल ऐके गा पहाड़ों पर बर बारी उचे पर होती रहेगी चार पूंश झी जली बारिसियर और तो तीन तारीको और 5 तारीकों यह बार wars finalement तो पंझाब ह जिल्हाल सुष्क रहेंगे यानि उत्तरपदेश, बिहार, जारकंड ये जो इलाके हैं सुष्क रहेंगे लेकिन पश्चिम मंगाल के उत्तरी इलाकों में जो बारिश है वो जारी रहेगी और आपने देखा होगा एक ख़वर पड़ी होगी कि जल्पाई गुरी जो पश्च मंगाल, बिहार, जारकंड, ओरिसा और पुर्वत तर राज्यों में कालवय साकी जैसी हालत बन जाती है जिसको नौर्वेक्टर कहते हैं बहुत तेज बारिश होती है, बहुत तेज हवाय चलती है, बिजली गिरती है तो इस सारे के जो नेच्रल कलामिटी है वो आगे भी देगे और जो क्लामिट चिन के कारण के अवराय के तापमान और ज्यादा बढ़ रहे हैं, उससे और ज्यादा इंटेंस वेदर बन रहे हैं, साइकलोनिक सर्कुलेशन अभी पूर्वी असंपर बना हुआ है, इसलिए अभी उत्तर पूर्वी राज्यों में अगले कुछ दिनों तक बारिश की गत्विदिया जारी रह सकती हैं, यह एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि यहां पर बारिश रहेगी, और जैसे जैसे टापमान बढ़ेंगे, क्योंकि अब हीट वेप आएगी, जब चालिश दिग्री और पैंतालिश दिग्री तक तापमान पहुंच हैं उत्तर भारत में, तो फिर धूल वरी आंदी वगेरा बहुत कॉमन हो जाती है, तो इस तरह का वेदर यहां पर रहने बाला है, रायश्तान के दक्षणी राके गुजरात और पश्वी मत्रदेश से पूरी तरह शुष्क और गरम रहेंगे, महराश्टर में अगर हम बा आठवाडा में छे तारिकों हलकी वारिश होगी, लेकिन साथ तारिकों महराश्टर के कई इलाकों में तेज वारिश के साथ-साथ एक-दोश्तान पर ओले गर सकते हैं, तेज हवाय चल सकते हैं, यानि कि उस समय मौसम बिगड़ेगा तो सही, लेकिन गरमी से कुछ रहत आ आठारी रहेंगे, तक्षिने अंदमानों और निकोवार दीप समय मौप जारी रहेंगे, लेकिन तेलंगाना, अंदरप्रदेश, करनाटक और तमिल नाडु की जादा तर इलाके काफी जादा सूखे बने रहेंगे, इसके आगे जो भी अपडेट होगा मैं लगातार आप